Hello everyone, welcome to my channel. आज हम जीन्स की pocket से एक मिनी पर्स बनाकर तैयार करेंगे, जिसकी हमने लंबाई चौड़ाई लिख दी है। हमने जीन्स की pocket ले ली है, उस पर हम कटोरी या कोई ढक्कन रखकर इस तरह से उस पर निशान लगा लेंगे। निशान लगाकर हम फिर उसका कटिंग करेंगे। इस तरह से हमने कटोरी को उल्टा करके रख लिया है और निशान लगा लिया है। इस तरह हम गोलाई से काट कर इनको तैयार कर लेंगे। इस तरह से आप काट लें। कटिंग हमने कर लिया है। इसमें हमें ऊपर नीचे के दोनों पीस मिल चुके हैं। इसी तरह से हम दूसरी pocket को भी काट कर तैयार कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काट कर निकाल देंगे। इस तरह से हमने दोनों पीस तैयार कर लिए हैं ऊपर नीचे का। इसी तरह से हम दूसरी pocket में से भी इसी तरह से काट कर निकाल लेंगे। हमने इनकी नाप लिख दी है, आप देखकर उस तरह से काट ले। आप छोटा बड़ा जैसा भी आप काटे उस तरह से काट ले। हमने एक आटे की पन्नी यानी कि आटे के बैग से एक गोल इसी बराबर काट लिया है। आप कोई फोम का भी काट सकते हैं और आप बुकरम से भी उसको काट कर तैयार कर सकते हैं। फिर हमने एक पट्टी ली है, इस तरह से दो एक बराबर ली है और एक अलग ली है। इन दोनों के बीच में हम चैन लगाएंगे। इनके भी हम तीन तीन इस तरह से हम आटा बैग की पीस काटेंगे और फिर हम एक नीचे लगाने वाला काटेंगे और ऊपर के, यानी कि चार पीस हम इनके काटेंगे और दो पीस हम उसके काट लेंगे और एक चैन लेंगे। और जो ये छोटे पीस है ये पाँच बाई पाँच के हम काट लेंगे, या फिर आप जिसमें बेल्ट डालते हैं वो भी काट ले पैंट से ही। इस तरह से हमें ऊपर नीचे रख के बीच में हम आटे वाली पन्नी रखेंगे और इस तरह से इसको सील लेंगे। इसको हम सील कर तैयार कर लेंगे। दूसरा पीस भी हम इसी तरह से कर लेंगे। अब हम उन पर दो दो पीस हैं जो उन पर चैन लगाएंगे। इस तरह से हम नीचे कपड़ा रखकर ऊपर चैन रखकर सिलाई कर लेंगे। चैन को हम उल्टा रखेंगे। अब हम चैन पर दूसरा कपड़ा रखकर इस तरह से इसके ऊपर सिलाई करेंगे। अच्छी तरह से सिलाई कर लें। सिलाई करके हम इन कपड़ों को पलट देंगे। दोनों पीस को हम अच्छी तरह से पलटेंगे और इनमें हम आटे बैग की पन्नी लगाकर उसको सील देंगे। आप अपनी पसंद से जो आपके पास उपलब्ध हो वही चीज़ आप यूज करें। इस तरह से हमने काट लिया है। धागे को काट कर हम इनको पलट देंगे। इस तरह से चैन को हमने लगा लिया है। अब हम ऊपर से इसके एक सिलाई कर देंगे जिससे ये दब जाएगा। इस तरह से इसमें बीच में अगर आपको ये पाउच पसंद आए आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो Subscribe करें। अब इस पे दबाने वाली सिलाई कर दे ऊपर से टॉप स्टिच। इस तरह से आप इस पर प्रेस कर ले तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस तरह से एक तरफ हमने लगा दिया है, दूसरी तरफ भी हम इसी तरह से लगा कर तैयार करेंगे। ये निकल गई, हम इसको दोबारा लगा लेंगे। अब हम दूसरी तरफ उल्टा कपड़ा रखेंगे चैन पर, चैन को सीधा रखेंगे और उल्टा कपड़ा रखकर इस तरह से हम इसको सील लेंगे। फिर हम दूसरी तरफ से इसको पलटेंगे। इस तरह से हम इसको पलट लेंगे। दूसरी तरफ से भी हम इसी तरह से जैसे हमने पहले लगाया था इस तरफ से यहाँ पर हम कपड़ा दूसरा जीन्स का कपड़ा लेंगे और आटा पन्नी लेंगे। इस तरह से दोनों को रखकर हम इस पर सिलाई कर देंगे। फिर उसी तरह से हम इसको पलट देंगे और उस पर टॉप स्टिच कर देंगे। इस तरह से आप सिलाई कर लें। ये बहुत ही आसानी से हो जाता है और पुरानी जीन्स की pocket से हम इसको बनाकर तैयार कर लेंगे। ये हमारे बहुत ही काम आता है। इसमें हम कॉइन्स रख सकते हैं या कोई छोटी मोटी चीज़ इसमें रख लें। इस तरह से हम बड़े वाली को भी इसी तरह से सील लेंगे। दोनों तरफ एक जीन्स का कपड़ा रख के बीच में पन्नी रखकर हमने दोनों साइड में सिलाई कर ली है। अब हम एक्स्ट्रा को काट देंगे। इस तरह से सफाई से एक्स्ट्रा को काट कर निकाल ले। अब हमने जो पाँच बाई पाँच के पीस निकाले थे उनको हम एक इस तरफ सील देंगे और एक दूसरी तरफ सील देंगे। इस तरह से हम पहले इनको सील लेंगे।
आप सिलाई में दो दो मशीन करें जिससे साथ ही पक्का भी हो जाए। इस तरह से हमने दोनों तरफ इनको मोड़ कर सील लिया है। अब हम चैन वाला इस चैन इस तरह से रखेंगे, दोनों को एक को सीधा रखेंगे, फिर ऊपर से चैन वाले कपड़े को हम उल्टा रख के सिलाई कर देंगे। इस पर हम सिलाई ध्यान से करें क्योंकि इसमें चैन है, कभी सुई टूट ना जाए। इस तरह से आसानी से आराम से आप सिलाई करें। इस पर डबल सिलाई आप कर लें। अब हम इस पर ऊपर से सिलाई कर देंगे इस तरह से। अब हम दूसरी तरफ भी इसको जोड़ देंगे, इसको हम गोल बना लेंगे। दूसरी तरफ भी हम इसी तरह से जोड़कर इसको तैयार करेंगे। उल्टी तरफ से ही आप सिलाई करें। ऐसे इसको हम सील लेंगे, फिर हम इसको पलट कर हमने इस पर सिलाई कर ली है। अब हम गोल वाले पीस लेंगे जो हमने पॉकेट में से लिए थे, उनकी हमने सिलाई कर ली थी। इस तरह से हम इस पीस को दोनों को इस तरह से रखेंगे। इस तरह से दोनों को उल्टा कर लें, ऊपर से ही उसी तरह ये लग जाएगा। दोनों को उल्टा करके आप इस पर पिन लगा लें, जिससे इसे सिलाई में करने में आसानी रहेगी। इस तरह से उल्टा करके आप इस पर सेफ्टी के लिए पिन लगा लें, जिससे इसे सिलाई करने में बहुत ही आराम रहेगा। और दोनों पीस को एक को नीचे और एक को ऊपर इसमें जोड़ लें। इस तरह से हमने इस पर रख कर चारों तरफ पिन लगा लेंगे। अब हमने चारों तरफ पिन लगा ली है। अब हम इसमें सिलाई करेंगे इस तरह से, अंदर से कुछ इस तरह से हो जाएगा। पिन निकाल कर पिन निकालते रहें और सिलाई करते रहें। इस तरह से हम इसके चारों तरफ गोलाई से सिलाई कर लेंगे और ऊपर का पीस भी हम इसी तरह से जोड़ देंगे। नीचे वाले पीस पर हमने सिलाई कर ली और ऊपर वाले पर भी हमने सिलाई कर ली। और जो ये किनारा है इस पर आप कोई कपड़ा भी रखकर सफाई से उसको मोड़ सकते हैं, जिससे दोनों तरफ से देखने में अच्छा लगे। अब चैन खोलकर हम इसको सीधा कर लेंगे।
हमने पुरानी जीन्स की pocket को यूज करके एक मिनी पर्स बनाकर तैयार कर किया है। इसमें जो हमने हुक डाले हैं, इसमें हम चैन भी डाल सकते हैं। एक तरफ हम चाबी का गुच्छा लगा सकते हैं, दूसरी तरफ हम हाथ में पकड़ने के लिए कोई चैन या कोई रस्सी, कोई भी चीज़ इसमें लगा सकते हैं। हुक लगाकर आप इसमें लगा लें। एक तरफ हम इस तरह से चाबी लगा लेंगे। जो हुक हमने तैयार किए थे इनमें इस तरह से हम इस छल्ले को पहना देंगे। चाबी लग गई है। अब हम इसमें चैन खोलकर कुछ पैसे रखेंगे। ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो गया है और देखने में भी अच्छा लगता है। इसमें हम कॉइन्स और रुपीज रख देंगे और चैन को बंद कर लेंगे। आप इसमें छोटी मोटी कोई भी चीज़ रख सकते हैं। इस तरह से दूसरी तरफ आप कोई चैन लगा लें या कोई डोरी बांध लें। मिनी सर्कुलर बैग या पाउच बनकर तैयार हो गया है। हमने इसे बड़ी ही आसानी से बनाकर तैयार कर लिया है।